कि यह पैंसल किसकी है पाई ओहो चाचुल बैंक चाने में देरी हो रही है अब चलिए ना अब दीजे चल और यह ले तेरे लिए एक पैंसली जाचुल रास्ते में गड़े हैं या गड़े में रास्ता कुछ समझ ही नहीं आ रहा है ओ वो देख पती जे सजेश्चन बॉक्स एक अच्छे नागरी खोने के नाते हमारा फर्ज बढ़ता है कि हम इस शहर के वकास के लिए सही सुजाव दें मुझे वो पैंसल दे वो एस तुट्टी फुट्टी सडक को इतना स्मूध बना दो जैसे की पकड़ अरे चाचू ये रास्ता तो सच में वक्षण जैसा बन गया है ये स्कूटर रचाड कितना तेज कैसे चल रहा है अरे जारी पिसल यू रही है औरे जिसके नसीब में जितना है उसे उतना ही मिलेगा हाथ उपर कर लो दोस्तों अपनी जगह से कोई नहीं हिलेगा क्या इस पैंसिल से लिखी बात सच हो जाती है? मुझे चेक करना होगा जंका की गन से खोली की जगद गुलाब निकले शुक्रिया चोर जी मुझे गुलाब बहुत पसंद है बक्वास बंद करो सारा पैसा मेरे हवाले कर दो चल दे अब ये मुझे बडोलगी के सिर पर गिरेगे वे दोलगी पाई तुम्हों क्यों लोगों को ड्रा रहे हो? ये बंगा हवा में ही रुक जाए चाचा भोश यारे नहे और हाँ उपर ये सारे नोट के बंदल पत्थर बन जाए जिजे लगता है कुछ जाधा ही पैसे लूट ले आप बंदूपनी जी की लाद आकर डंका दोलकी को लगे रभ पावड़ी बूझ भास की पूझ मैडम जी कहा जा रहे हो मैं अभी आया इतनी लंबी चलांग अगर मैडम जी ने स्पोर्ट्स में लगाई होती तो आज रिकोर्ड बनता कौन कहता सा कि पुलीस वक्त पर नहीं पहुचती है कानून के हाथ और बंदूकनी की लाच से कोई ना पत सके है बंदूकनी जी ये सारा कमाल इस स्पेशल पैंसिल का है इससे जो भी लिखो सब सच हो जाता है ये पथर फिर से वोट के बंडल बढ़ जाए हमें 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 क्हा को लेकर जाओ वो टोलकी भी जल्द ही पकड़ा जाएगा तंका ढोलकी ने बैंक का क्या हाल कर दिया आज के लिए बैंक बंद वे जी बैंक बंद करने की क्या जुरूरत है मैं हूँ ना सब ढ़ी कार दूँगा अपनी से स्पेशल पेंसल से ये सारी टुटी हुई कूरसिया फिर से जुड़ जाएगा क्यों चाचा स्पेशल पेंसल काम नहीं कर रही जीचे की हदगाड़ी खुल जाए है बंदूपनी की चीप का टायर बंक्चर हो जाए पावडी बूच भैंस की पूच और का भागरा से है बंदूपनी के रास्ते में एक बड़ी दीवार आजाए वाव वाव करामाती पेंसल दिखा अपना कमाल बैंक के सारे पैसे चल कर मेरे पास आजाए रहने दो चाचा ये आपके स्पेशल पैंसल के बस की बात नहीं है वो ये पैसे कहा जा रही है चाचू आपके हाथ में एक मामूली पैंसल है लगता है स्पेशल पैंसल किसी घलत हाथ में चली गई है हमें इन पैसों का पीछा करके उन चोरों तक पहुशना होगा चिटे ये क्या कर दिया तुपने पैसे लिखे इसलिए बैंक से कोईन्स आ रहे हैं रूपिय लिखते तो मोट आते अब इन चिलर का हम क्या करेंगे अरे ये क्या पैसे पेड़ पे नहीं उखते पर रास्ते पर खुले आम घूम रहे हैं तुम्हारी सई जगा मेरी जेम में है ये तो चीटिंग है डंका ढोलकी स्पेशल पैंसिल तो तुम्हारे हाथ लग गई पर उसका सही इस्तिमाल करना तुम्हें नहीं आया अगर मैं तुम्हारी जगा होता तो पैसे नहीं पूरा लॉकर ही मंगा लेता और लिखता कि बैंक का लॉकर मेरे हाथ में आ जाए बात तो ये सही कह रहा है ठोलकी बैंक का लॉकर मेरे हाथ में आ जाए इस लॉकर को मेरे हाथों पैसे हटाओ पतीजे ज्यादा होश्यार बन रहा है अब देख मैं क्या करता हूं चाचा पतीजा एक रसी से बन जाए चाचा और पतीजे पर एक रॉकेट का हमला हो पतीजे वह अब क्या होगा चाचू आप सास अंदर खीचिए वह बच गे नहीं बचे चाचू धोलकी ने लिखा कि चाचू और भतीजा पर एक रॉकेट का हमला हो यानि रॉकेट हम दोनों पर साथ में हमला करेगा पर अगर हम साथ में नहीं होंगे तो रॉकेट किसी एक पर हमला नहीं कर पाएगा तो चाचू अलग-अलग दिशा में भागते हैं चीटें चीटें डंका धोलकी आज मैं मान गया कि आप जैसा महान कोई नहीं पती जे ये तु क्या बोल रहा है चाचू मैं तो कहता हूँ आप भी मान लो कि फंटूश नगर के असली हीरो डंका ढोलकी ही है इनके जैसे शक्तिशाली, स्मार्ट और इंटलिजन चोर हमने नहीं देखे क्या आप मुझे आटोग्राफ देंगे प्लीज आटोग्राफ जरूर जरूर आखिर ये भतीजा हमारे सामने हार ही गया ये लो आटोग्राफ टंका और धोलकी अब जरा पढ़ना तो ये पूरी लाइन क्या बनी है टंका और धोलकी पर एक रोकेट का हमला हो क्या नहीं इतने चोटे पेंसिल के टुकडे का क्या करेगा बतीजाए तंका धोलकी को पंदूशनगर की जेल पहुचा दो हाँ हमसे पंगा लेने का होगा पुरा नतिया पतीजाए ये मैं जाठे़ जो ये अच्छा वे हाँ पतीजा रहाँ आण पतीजाए आण हमसे जाँ पतीजाए खेंगैर भौत्त अज़ा घौत ये वाचत